नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, अक्सर मैंने देखा है कि जब किसी डायरेक्टर की कोई फिल्म एक माइलस्टोन तय कर लेती है तो उस पर्टिकुलर डायरेक्टर के पास कई बड़े-बड़े एक्टर के साथ काम करने की अपॉर्चुनिटी होती है। तब ऐसे केसेस में वो डायरेक्टर्स अपनी उस माइलस्टोन फिल्म के कमिटमेंट्स को पूरा करने में या तो विलंब करते हैं या तो उन कमिटमेंट्स को कभी भी पूरा ही नहीं करते। वहीं कुछ डायरेक्टर्स के केस में ऐसा भी देखा गया है कि वो डायरेक्टर्स अपनी माइलस्टोन फिल्म के कमिटमेंट को तब तक रोक के रखते हैं जब तक उनके कैरियर में कोई बुरा फेस नहीं आता। For example director Karthik Subbaraj, इनकी साल दो हज़ार चौदह में एक फिल्म रिलीज हुई थी जिगरथंडा। फिल्म की ब्लॉकबस्टर सक्सेस के बाद फिल्म के डायरेक्टर ने इसका सीक्वल बनाने का अनाउंसमेंट किया था। फाइनली जब डायरेक्टर कार्तिक सुब्बाराज की कई फिल्में लाइन से नहीं चली तो इन्होंने लगभग 10 सालों के बाद इस फिल्म का सीक्वल बनाया जिसे जिगरथंडा डबल एक्स के नाम से रिलीज किया गया। फिल्म ने 100 करोड़ प्लस की कमाई करी और इसी के साथ डायरेक्टर साहब का कमबैक भी हुआ। सेम उसी तरह बात करें कन्नड़ा स्टार डायरेक्टर प्रशांत नील की, जिनके कैरियर में उग्रम एक मैसिव सक्सेस थी। इस फिल्म की सक्सेस के बाद डायरेक्टर प्रशांत नील ने इस फिल्म के सीक्वल की अनाउंसमेंट कर दी थी जिसका नाम रखा गया था उग्रम वीरम। दोस्तों, इस फिल्म की सक्सेस के बाद जैसे ही डायरेक्टर प्रशांत नील को बड़े-बड़े एक्टर्स और बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करने का मौका मिला, इन्होंने तुरंत ही इस प्रोजेक्ट को नज़रअंदाज कर दिया। आज लगभग एक दशक होने को है, फिर भी इस फिल्म का ना ही कोई अता पता है और ना ही ये फिल्म आपको कभी भी देखने को मिलेगी। शायद इसी का अपग्रेडेड वर्जन आप सलार 2 यानी कि शौर्यांग पर्वम में देख पाओगे, लेकिन फिलहाल के लिए श्री मुरली की उग्रम वीरम डब्बा बंद हो चुकी है। इसी तरह डायरेक्टर लोकेश कनगराज को कैथी फिल्म से मैसिव सक्सेस मिली थी और इस मैसिव सक्सेस के बाद ही डायरेक्टर लोकेश कनगराज ने इस फिल्म का सीक्वल भी अनाउंस कर दिया था। मगर फिल्म को रिलीज हुए एक लंबा समय बीत चुका है और ये प्रोजेक्ट एक के बाद एक आगे के लिए शिफ्ट होता जा रहा है। कैथी एलसीयू यूनिवर्स की मेरी फेवरेट फिल्म है और दिल्ली का कैरेक्टर मेरा एलसीयू यूनिवर्स का मोस्ट फेवरेट कैरेक्टर है और मुझे इस फिल्म का सीक्वल देखना ही देखना है। शायद मैं डायरेक्टर होता तो सबसे पहले इस फिल्म के सीक्वल पर काम करता। Karthi की स्टार पावर भी इसी फिल्म से बढ़ी और आज इन्हें एक सिंसियर बैंकेबल स्टार के तौर पर कंसिडर किया जाता है। आई होप लोकेश कनगराज और Karthi के फर्दर कमिटमेंट जल्दी से खत्म हो और kaithi 2 में ये दोनों जल्द से जल्द साथ देखने को मिलें। फिलहाल इस समय डायरेक्टर लोकेश कनगराज रजनीकांत साहब की 171 फिल्म के प्री प्रोडक्शन में व्यस्त हैं, जिसकी शूटिंग रजनीकांत साहब की वेटैया के बाद शुरू होगी। दोस्तों, टीजे गनावेल के डायरेक्शन में बन रही वेटैया इस साल के थर्ड क्वार्टर में रिलीज हो सकती है, यानी कि थलाइवा 171 फिल्म को फ्लोर में जाने में लगभग इस साल का अंत लगेगा और आप ये मान के चल सकते हो कि ये फिल्म 2025 के थर्ड क्वार्टर में ही रिलीज होगी। डायरेक्टर लोकेश कनगराज ने ये कंफर्म कर दिया है कि जिस दिन थलाइवा 171 रिलीज हो जाएगी, इससे ठीक एक महीने बाद kaithi 2 पर काम चालू हो जाएगा। दैट मीन्स 2026 के मिड में आप इस फिल्म की रिलीज एक्सपेक्ट कर सकते हो, यानी कि एलसीयू यूनिवर्स की कोई भी अगली फिल्म फिलहाल तो आपको 2024 और 25 में देखने को तो नहीं मिलेगी।
मीनवाइल रजनीकांत साहब और लोकेश कनगराज को एक साथ देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। वहीं बात करें Kaithi 2 की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं Kaithi 1 ने अपने लाइफ टाइम में जितनी कमाई करी थी, Kaithi 2 कहीं ना कहीं अपने डे वन पर उतना बॉक्स ऑफिस फिगर निकालने का पूरा मादा रखती है। इधर Karthi भी अपनी फर्दर कमिटमेंट में व्यस्त हैं। फिलहाल Karthi की 26 फिल्म का टाइटल अनाउंस हो चुका है और इस फिल्म का नाम है वा वाथियारे। ये डायरेक्टर नलन कुमारस्वामी की फिल्म है। दोस्तों आपको बता दूं नलन कुमारस्वामी एक क्रिटिकली अक्लेम्ड डायरेक्टर और राइटर हैं जिन्होंने विजय सेतुपति के साथ कई सक्सेसफुल फिल्में डिलीवर करी हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म में Karthi एमजीआर साहब के हार्डकोर फैन के तौर पर नजर आएंगे और ये एक मास एंटरटेनर नहीं बल्कि एक इमोशनल ड्रामा फिल्म होगी। इसी के साथ Karthi अपनी 27th film की शूटिंग में भी व्यस्त हैं और इस फिल्म का ऑफिशियल टाइटल भी रिवील हो चुका है। फिल्म का टाइटल मी अजगम निकल कर आया है और इस फिल्म का सबसे बड़ा फैक्टर जो मेरे लिए है वो है इस फिल्म के डायरेक्टर सी प्रेम कुमार। आपको बता दूं सी प्रेम कुमार वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने 96 फिल्म बनाई थी। 96 कई लोगों की फेवरेट फिल्म है और इसी के चलते इस फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट काफी पीक पर है। आपको बता दूं ये एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म होगी और इस फिल्म में Karthi के अपोजिट श्री दिव्या को कास्ट किया गया है। इसके अलावा अरविंद स्वामी भी इस फिल्म का हिस्सा हैं। साथ ही साथ हम देख सकते हैं कि Karthi ने ओवर द पीरियड अपनी फिल्म सिलेक्शन और filmography में एक काइंड ऑफ वेराइटी लेकर आए हैं। दोस्तों ये दोनों फिल्में 2024 में रिलीज होंगी। साथ ही साथ 2026 में Karthi की मूवी Kaithi 2 को रिलीज होना है। इस बीच बचता है साल 2025 और साथ ही साथ 2026 का फर्स्ट एंड सेकंड क्वार्टर। यहाँ पर एक प्रोजेक्ट सबसे ज्यादा चर्चा में है और मोस्ट प्रोबेबली वो फिल्म साल 2025 में रिलीज हो सकती है और वो फिल्म है Sardar 2। फिल्म की ऑलरेडी अनाउंसमेंट हो चुकी है जो कि बेसिकली 2022 की स्पाई थ्रिलर फिल्म Sardar की सीक्वल होने वाली है। फिल्म के पहले पार्ट ने 103 करोड़ की कमाई करी थी और अब ये फिल्म एक सीरीज का रूप ले चुकी है। दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पर आपको अलग-अलग केसेस देखने को मिलते हैं। इसमें जो Sardar 2 होगी ये रियल इंसिडेंट पर बेस्ड होने वाली है। दोस्तों ये डायरेक्टर पी एस मित्रन की फिल्म है और फिलहाल इस समय Sardar 2 की स्क्रिप्टिंग पर काम चल रहा है। मेरे ख्याल से ये फिल्म 2024 के लास्ट तक फ्लोर में जा सकती है और 2025 में ये फिल्म रिलीज होगी, यानी कि Kaithi 2 से पहले आपको Sardar 2 देखने को मिल सकती है। हालांकि इस बीच 5 से 6 महीने Karthi की डेट खाली हो सकती है, इसलिए इसके भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि इस बीच Karthi की एक और फिल्म रिलीज हो। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको क्लियरली बताया कि साल 2024, 2025 और 2026 में Karthi के lineups किस तरह होने वाले हैं। इसमें से आप किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर पर इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।